सो गाइस आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि आप 2024 में ग्रो ऐप में अपने demate account को कैसे क्लोज करेंगे, क्लोज करने का क्या प्रोसेस है और आप लोग के सामने लाइव इस demate account को क्लोज करके दिखाने वाला हूं। साथ ही में क्लोज करते समय किन किन बातों को ध्यान में रखना चाहिए, ठीक है, तो आप लोगों को एक एक स्टेप बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा शुरू से अंत तक, जिससे कि आप लोग को सही और सटीक जानकारी मिल सके। तो बेसिकली आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैं अपने demate account यानी कि ग्रो ऐप में लॉगिन हो चुका हूँ। इसके बाद सिंपली आप लोग को यहाँ पर सर्च के बगल में जो आप लोग का नाम का शॉर्ट फॉर्म शो करता है, सिंपली उस पर क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि फिलहाल मेरे ग्रो ऐप में यहाँ पर सौ रुपये का बैलेंस है। तो किसी भी अकाउंट को जो है कि क्लोज करने से पहले, बंद करने से पहले जो आपके ग्रो ऐप में पैसा शो कर रहा है उसे आप लोग को सिंपली विड्रॉल कर लेना है। इसके बाद simply customer support twenty four into seven जो आप लोग को यहाँ पर यह दिख रहा है, इस पर सिंपली क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का डैशबोर्ड आ जाएगा। इसके बाद आप लोग के सामने यहाँ पर जो tell us about your issue लिखा हुआ है, सिंपली सर्च पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप लोग को सिंपली लिखना है यहाँ पर, ठीक है, ग्रो, ठीक है, डीमेट, ठीक है, ग्रो डीमेट, ठीक, डीमेट आप लोग को सॉरी ये हो गया demate account close, ये लिख करके सिंपली सर्च करना है। जैसे ही इसे लिख करके आप लोग सर्च करेंगे तो आपके सामने इस तरीके का डैशबोर्ड आ जाएगा, जिसमें आप लोग देख सकते हैं लिखा हुआ है if you want to close your Groww demat account you can reach out the our support team to help you navigate through the following steps. यानी कि आप लोगों को कुछ यहाँ पर स्टेप्स दिए जा रहे हैं जिसके माध्यम से आप अपने अकाउंट को क्लोज कर सकते हैं। पहला स्टेप ये है कि कोई भी कोई भी आपके जो कि demate account में किसी भी तरह का कोई भी स्टॉक या फिर होल्डिंग नहीं होना चाहिए, कोई भी पोजीशन नहीं होना चाहिए प्रेजेंट टाइम में जब आप जो है कि अपने अकाउंट को क्लोज करने जा रहे हैं। तो तो अगर आपने किसी भी कंपनी का शेयर खरीद करके रखा है, होल्डिंग्स रखा है किसी भी कंपनी का, तो आप लोग उसे सेल कर दीजिए, आपको जीरो जीरो कर देना है। इसके बाद आपका जो है कि अकाउंट क्लोज हो पाएगा। सेकंड में लिखा हुआ है close Groww demat account after, ठीक है, after duly signing a closure form, यानी कि क्लोजर फॉर्म आप लोग को जो है कि भरना पड़ेगा। इसके बाद आप लोग का ये जो है कि अकाउंट जो है कि आप लोग का यहाँ पर क्लोज होगा। और क्लोजर फॉर्म कैसे भरना होगा और कहाँ मिलेगा, ये सब का सब ऑनलाइन प्रोसेस है, आप लोग को बताऊँगा ही। और तीसरे स्टेप में लिखा हुआ है यहाँ पर आप लोग को सिंपली पोस्ट करना होगा अपने demate account को या फिर जो है कि क्लोजर फॉर्म को। इसके बाद आपका जो अकाउंट है वो क्लोज हो जाएगा। इसके बाद सिंपली यहाँ पर देख सकते हैं एक और यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट जो लिखा हुआ है कि देखिए, अगर आप एक बार अगर अपने ग्रो के demate account को क्लोज करना चाहते हैं तो वो आपका अकाउंट जो है परमानेंटली क्लोज हो जाएगा। तो फिर आपसे जो है कि फिर से आप जो है कि अपने पैन नंबर और आधार नंबर के माध्यम से दोबारा से आप लोग ग्रो में अकाउंट नहीं बना पाएंगे, ठीक है, ये यहाँ पर बोला जा रहा है। तो आप लोग ध्यान से थोड़ा देख लीजिए कि अगर मजाक मजाक में अगर आप लोग जो है कि अपना demate account close करना चाहते हैं तो आप लोग ये छोड़ दीजिए, नहीं तो अगर आप सचमुच में परमानेंटली क्लोज करना चाहते हैं तो सिंपली आप लोग यहाँ पर कॉन्टैक्ट अस जो लिखा हुआ है सिंपली इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ राइज टिकट, राइज टिकट पर क्लिक करेंगे और बता दें कि twenty four into twenty four hours के अंदर में आप लोग को यहाँ से रिप्लाई मिलेगा, ठीक।
इसके बाद आप लोग देख सकते हैं लिखा हुआ है ग्रो demat account close. यहाँ पर देखिए तीन चार ऑप्शन है, पहला स्क्रीनशॉट, दूसरा रिकॉर्ड आईडी हो, लेकिन आप लोगों को सिंपली यहाँ पर लिखना है, यहाँ पर आप लोगों को ये लिखना है कि I want to close my Groww demat account, ठीक। ये आप लोगों को देखिए लिख लेना है, I want to close my Groww demat account. इसके बाद सेंड पर क्लिक कर देना है। जैसे आप सेंड पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर एक टिकट जो है कि जनरेट हो जाएगा और इसके बाद टिकट जनरेट होते ही आपके जो है कि ईमेल पर, यानी कि जो आपके demate account में ईमेल जुड़ा हुआ उस पर एक मैसेज आएगा, ठीक है। इसके बाद वो मैसेज आएगा कन्फर्मेशन के लिए। इसके बाद एक और लास्ट अड़तालीस घंटे के अंदर में एक और जो है कि ईमेल आएगा जिसमें आप लोग को लिंक मिलेगा और उस लिंक के माध्यम से आप लोग को अपने demate account को क्लोज करना होता है, ठीक है। तो चलिए थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। अभी मुझे ईमेल पर मुझे ये मैसेज मिला हुआ है और ये जो ईमेल आया हुआ है ये देखिए कंफर्मेशन के लिए है केवल, और कंफर्मेशन के मेल के बाद 48 घंटे के अंदर में एक और मेल आता है। तो चलिए उस मेल का मैं वेट कर लेता हूँ। इसके बाद जैसे ही वो मेल आएगा तो आप लोगों को दिखाता हूँ उस मेल के बारे में। तो सिंपली तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये दूसरा मेल भी आ चुका है जिसमें यहाँ पर एक लिंक दिया हुआ है सबसे नीचे। यहाँ पर सिंपली आप देख सकते हैं एच टी टी पी एस करके सिंपली इस पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये रीडायरेक्ट कर देगा आपसे, आपके ब्राउजर में, आपके पास जो भी ब्राउजर होगा उसमें रीडायरेक्ट कर देगा और उसी पर, उसी ब्राउजर के माध्यम से हम लोग अपने अकाउंट को जो है कि डिलीट करेंगे, ठीक। तो आपके सामने कुछ इस तरीके का जो है डैशबोर्ड आएगा। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है कि कंटिन्यू विद गूगल। तो देखिए यहाँ पर कंटिन्यू विद गूगल में आप लोग को वही ईमेल आईडी सेलेक्ट करना है जिस ईमेल आईडी से आपका demate account है। तो सिंपली चलिए मैं यहाँ से demate account को, ईमेल आईडी को सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद आपके सामने जो है कि एक ओटीपी आएगा, उस मोबाइल नंबर पर आएगा जो मोबाइल नंबर आपके demate account में जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो सिंपली चलिए ओटीपी यहाँ पर मेरा आ चुका है तो मैं सिंपली ओटीपी को यहाँ पर फिलअप कर देता हूँ। और ओटीपी के फिलअप करने के बाद आपके सामने एक नया जो है कि डैशबोर्ड ओपन होगा, ठीक है। तो जैसे ही नया डैशबोर्ड ओपन होगा तो सिंपली आप लोगों को ग्रो का पिन यहाँ पर डालना है। ग्रो का पिन डालेंगे तो आपके सामने यहाँ पर डिलीट करने का ऑप्शन आ जाएगा जिसमें लिखा हुआ है permanently delete your free demat account, ठीक है। तो सिंपली यहाँ पर ओके डिलीट पर क्लिक करेंगे नीचे और जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे ना तो आपके सामने जो है कि दोबारा से ओटीपी आएगा, जो मोबाइल नंबर आपके जो है demate account में रजिस्टर्ड है उस पर ओटीपी आएगा। तो दोबारा से ओटीपी को यहाँ पर फिलअप करके प्रोसीड पर सिंपली क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पर प्रोसीड पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर देखिए finish with Aadhaar e sign लिखा हुआ है, यानी कि देखिए आपको आधार ओटीपी के माध्यम से भी यहाँ पर आपको वेरीफाई करना होगा, ई साइन करना होगा, तब जो है कि आपका demate account यहाँ पर क्लोज होने वाला है, ठीक है। तो सिंपली यहाँ पर जो आपके सामने यहाँ पर लिखा हुआ है ई साइन नाउ, इस पर सिंपली क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करने के लिए आ जाएगा। तो सिंपली दोनों कंसेंट पर क्लिक करेंगे, इसके बाद प्रोसीड पर क्लिक करेंगे, ठीक है। इसके बाद आप लोग को सिंपली ई साइन नाउ जो लिखा हुआ है सबसे नीचे ऑप्शन, उस पर क्लिक करेंगे, ठीक है। ई साइन नाउ आप देख लीजिए यहाँ पर नीचे कैंसिल के बगल में जो लिखा हुआ है, इस पर सिंपली जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको यह रीडायरेक्ट कर देगा प्रोटीन के वेबसाइट पर, ठीक है, जहाँ पर आपको अपना आधार नंबर डालना होगा। आधार नंबर डालने के साथ ही सिंपली आप लोगों को एक ओटीपी मंगाना होगा, जो आपके आधार कार्ड में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा उस पर एक ओटीपी आएगा और उस ओटीपी को यहाँ पर फिलअप करके आप लोगों को सबमिट करना होगा। जैसे सबमिट करेंगे तो अड़तालीस घंटे के अंदर में आपका जो है कि demat account वो क्लोज हो जाएगा। आप लोगों को बहुत आसानी से क्लोज कर सकते हैं। तो मिलते हैं।